वरिष्ट अभीनीता अनुपम खेर ने खुलासा किया है कि उनकी माँ दुलारी भायराजू खेर और उनके परिवार के दो अन्य सदस्यों का कोविड-19 टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आया है उन्होंने यह अभी खुलासा किया कि इनका कोविड टेस्ट नेगिटिव आ उन्हें भूख नहीं लग रही थी कुछ भी नहीं खा रही थी और सोती रहती थी तो हमने डॉक्टर की सला पर उनका ब्लड टेस्ट करवाया जिसमें सब कुछ ठीक निकला फिर डॉक्टर साब ने कहा कि आप इनको सिटी स्कैन सेंटर ले जाईए और वहां पर इनका स्कै स्कैन करवाया जिसमें उनका कोविड पॉजिटिव माइलली निकला तो जाहिद सी बात थी कि मैं और मेरा भाई उनके साथ थे तो फिर मैंने भी अपना और राजू ने भी मेरे भाई ने भी अपना सिटी स्कैन करवाया और जिसमें राजू माइलली पॉजिटिव निकले और मैं नेगटिव था फिर हमने उनकी फैमिली को भी बूला मेरी भावी रीमा मेरी बतीजी फिंदा और मेरा जो बतीजा है प्रानित उनका भी सिटी स्कैन करवाया जिसमें मेरी भावी और मेरी बतीजी पॉजिटिव निकले माइड ली और मेरा जो बतीजा है प्रानित वो और इसके कुछ ही घंटों बाद अनुपम ने एक वीडियो के माधम से लोगों को धन्यवाद देते हुए अपनी माँ, भाई और उनके परिवार का हेल्थ अपडेट दिया, अनुपम ने वीडियो सांचा करते हुए बताया कि उनकी माधुलारी आइसलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दी गई है, बता दे कि उनकी माध कोकला बैन अस्पताल में अडमिट है, वहीं अनुपम के भाई राजू और उनकी फैमिली होम राजू और उसके परिवार वालों के लिए, कि वो जल्दी ठीक हो जाएं और जल्दी वापस खारा जाएं, सोशल मीडिया पर, परसनल मैसेजिस में सब के जवाब तो नहीं देज़ रखता लेकिन, मैं दिल से आप सब का शुक्रिया दा करना चाहता हूँ, क्या है कि जब परिवार के चार सदस से इस तरह की करोना वायरिस के शिकार हों तो घबरहार तो होती है, मन के किसी कोने में मायूसी तो बढ़ती है, पर ऐसे में आप लोगों का प्यार मिला, आप लोगों की सांतना मिली, तो उससे बहुत धाडस भी बंधा और एक पॉजिटिविटी का भी ऐसास हुआ, ममी जो हैं वो आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दी गई है, राजू और उसका परिवार होम कारंटीन में हैं, आम शूर वो अच्छे डॉक्टर्स की रेक रेक में हैं और जल्दी ठीक बजाएंगे, गौर तलब है कि जहां एक और अनुपम की मा और परिवार कोरोना वाइरस से जूज रहा है, वहीं दूसरी ओर महानाय कमिताब बच्चन, अभिशेग बच्चन, एश्वर अराय बच्चन और अरादिया बच्चन भी कोरोना वाइरस की चपेट में हैं, आई एनस रिपोर्ट